Lost in Space के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे सारे बच्चों ने ऑर्बिट को पार कर लिया था, जिसके बाद वो लोग अल्फा सेंटोरी जाने वाले थे। वहीं दूसरी तरफ रॉबिन्सन फैमिली की आखिरी होप यानी कि स्केयरक्रो को सार अपने साथ ले गया था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फोर्थ की शुरुआत होती है। जिस प्लेनेट से विल और बाकी बच्चे निकले थे, उस प्लेनेट को मुड़ के देखने से लग रहा था कि उस प्लेनेट के ऊपर जरूर किसी बहुत बड़े एस्ट्रॉइड ने हमला किया होगा, नहीं तो ये एस्ट्रॉइड इतनी बुरी तरीके से नहीं टूट सकता है। लेकिन अकॉर्डिंग टू विल इतना बड़ा कोई एस्ट्रॉइड हो ही नहीं सकता जो कि एक पूरे प्लेनेट से टक्कर दे सके। इसलिए अभी तक भी ये नहीं पता है कि आखिर इस प्लेनेट को इतनी बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय किसने किया होगा। जिसके बाद जूडी आती है और अब वो एक भी मिनट के लिए इस जगह पे नहीं रहना चाहती थी। पैनी को बच्चों को सीट पे बिठाने का काम दिया जाता है और विल को कहा जाता है कि रोबोट को तैयार करो। जूडी कैली से लास्ट टाइम जुपिटर को उड़ाने वाली फाइट से लेकर कुछ बात करना चाहती थी, लेकिन कैली इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता था। वो कहता है कि जो हो चुका है उसे याद नहीं करना चाहिए। पैनी यहाँ पे अब तक सारे बच्चों को देख चुकी थी कि सारे बच्चे एकदम ठीक जगह पे बैठे और इन लोगों को अब सीधा अल्फा सेंटोरी ही जाना है। यहाँ पे विल रोबोट से बात करने के लिए आता है और अब जाके विल को बात करने का टाइम मिला है, जहाँ पे वो रोबोट को वही सारे रिकॉर्डिंग सुनाता है, लेकिन रोबोट इनका कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं करता है। तो विल कहता है कि मुझे याद है कि तुम्हें अपनी पुरानी मेमोरी के बारे में कुछ भी नहीं पता है, लेकिन क्या तुम थोड़ा बहुत याद करने की कोशिश कर सकते हो कि आखिर इन वॉइस का क्या काम हो सकता है? क्या इन वॉइस से दूसरे रोबोट्स को कंट्रोल किया जा सकता है? इतनी ही देर में यहाँ पैनी आती है जो कि विल को कहती है कि हमें जल्द से जल्द काम शुरू करना चाहिए। तब विल यहाँ रोबोट को एलियन इंटेलिजेंस के इंजन के पास ले आता है। रोबोट भी तैयारी करना शुरू करता है, लेकिन एकदम से ही रोबोट स्टक हो जाता है और उसके अंदर से लाइट जलना शुरू होती है। गाइस, ये लाइट वैसी ही थी जब विल अपने मॉम डैड से कनेक्ट हुआ था। हालांकि ये दोनों ही अलग अलग प्लेनेट पे थे, फिर भी स्केयरक्रो और रोबोट एक दूसरे से कनेक्ट कर पा रहे थे। असल के अंदर अभी स्केयरक्रो को सार ने कनेक्ट करवाया था ताकि वो रोबोट के थ्रू बाकी बच्चों को बता सके कि कैसे उनके पेरेंट्स अभी खतरे में हैं। स्केयरक्रो को पता था कि इस समय उनके पेरेंट्स कहाँ मिल सकते हैं। दूसरी तरफ से रोबोट ने बच्चों को उस प्लेनेट की जगह दिखाई जहाँ पे इन सभी के पेरेंट्स के जुपिटर थे। विल को पता चल गया था कि ये काम रोबोट या फिर स्केयरक्रो का नहीं है, बल्कि ये काम सार का है। और उसी समय ये थ्रेट देने के बाद कि इन बच्चों के पेरेंट्स खतरे में हैं, स्केयरक्रो को मार दिया जाता है। सेम असर रोबोट पे भी होता है, वो नीचे गिर जाता है। विल उसे संभालता है और रोबोट का मन वहाँ बहुत खराब हो जाता है क्योंकि स्केयरक्रो उसकी फैमिली के जैसा था जो कि अब मारा गया है। इसी के साथ रॉबिन्सन फैमिली और डॉन वेस्ट सनशाइन जुपिटर पे पहुंचते हैं, जहाँ पे वो सभी लोगों को बताते हैं कि कैसे इन लोगों को एक रोबोट मिल गया था और ये लोग एक इंजन को लाने के बहुत करीब भी थे, लेकिन तभी इन लोगों को पता चला कि ये सिर्फ और सिर्फ रोबोट्स की प्लानिंग थी ताकि वो स्केयरक्रो को अपने साथ में ले जाए। अब उन लोगों के पास में हमारा पता है, वो जल्द से जल्द यहाँ पे पहुंच सकते हैं और हमारे थ्रू वो हमारे बच्चों तक भी पहुंच सकते हैं। हम लोग नहीं बच पाएंगे। अगर वो हम पे अटैक करेंगे तो हमारे पास ना आर्मी है, ना कोई गैजेट्स है और ना ही अब इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी है कि हम उन्हें रोक पाए। अगर आज की डेट में हम अपने आप की कुर्बानी देंगे तब जाके हम अपने बच्चों को बचा सकते हैं।
जॉन ऐसा इसलिए कह रहा था क्योंकि इस जुपिटर के अंदर अल्फा सेंटोरी से रिलेटेड कई सारी इन्फॉर्मेशन होगी, साथ ही साथ इनके बच्चों से रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन होगी। अगर रोबोट ने आके इनके जुपिटर के अंदर से अल्फा सेंटोरी या फिर बच्चों के बारे में पता लगा लिया तो रोबोट्स वहाँ भी पहुंच जाएंगे। कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चों को रोबोट के हाथ आता हुआ नहीं देख सकते थे। इसी कारण सारे पेरेंट्स ने यही सोचा है कि वो इन सारे जुपिटर्स को खाली कर देंगे जहाँ पे इनके बच्चों से रिलेटेड या फिर अल्फा सेंटोरी से रिलेटेड कोई भी चीज लिखी हुई हो। बेसमेंट के अंदर जाके ये सभी लोग चैरिट को तैयार करते हैं। सारी hard disk, hard drives, printers, बच्चों की तस्वीरें, अल्फा सेंटोरी से रिलेटेड बुक्स, जुपिटर्स के नाम, इन सारी चीजों को पूरी तरीके से जला दिया जाता है। जॉन को इस बात का दुख था कि शायद ये अपने बच्चों से कभी नहीं मिल पाएंगे, लेकिन इस बात की खुशी थी कि इन सारे पेरेंट्स के बच्चे एक दिन अल्फा सेंटोरी में जरूर जाएंगे। यहाँ पे जूडी अब बाकी बच्चों के पास में आती है जहाँ पे विल और पैनी भी थे। इनका कहना था कि अभी हमारे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, हमारे पेरेंट्स खतरे में हैं और क्या हम उन्हें बचा नहीं सकते क्या, क्या हम एक बार वहाँ नहीं जा सकते क्या? तब जूडी सभी को समझाती है कि ये सिर्फ और सिर्फ एक ट्रैप है, क्योंकि उन्होंने हमें दिखा दिया है कि हमारे पेरेंट्स इस समय खतरे में हैं, हम जरूर उनकी मदद करने के लिए वहाँ पहुंचेंगे और रोबोट हमें मारने के लिए वहाँ अपनी पूरी आर्मी के साथ में तैयार होंगे। इस समय हमारे पास में भी कोई आर्मी नहीं है, ना ही कुछ ऐसे हथियार जिससे कि हम उनसे लड़ पाए। हम सभी लोगों को अपने अपने पेरेंट्स से मिलना है, लेकिन इसके पीछे ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि मैं 97 बच्चों की जान खतरे में नहीं डाल सकती हूँ, तो हम इस चीज की कोशिश भी नहीं करेंगे। तभी वहाँ पीछे से एक बच्ची खड़ी होती है जिसका कहना था कि हम एक बार कोशिश जरूर करेंगे। देखते ही देखते सारे बच्चे इस थॉट से एग्री करने लगते हैं कि सारे बच्चों को अपने पेरेंट्स के पास में जाना है, चाहे फिर वो जिए या फिर मरे, लेकिन उन्हें एक बार तो अपने पेरेंट्स की मदद करने के लिए जाना ही है। जूडी इतने सारे बच्चों के खिलाफ नहीं जा सकती थी, इसी कारण वो वहाँ से चली जाती है। तब ग्रैंड कैली जूडी से आके मिलता है और उसे समझाता है कि लीडर हर जगह बस एक होता है। मैंने माना कि तुम्हारी बात बिल्कुल सही है, लेकिन लीडर को अपना डिसीजन लेना ही पड़ेगा। तब जूडी यहाँ पे बताती है कि मैं डिसीजन कैसे लूँ, हम सभी को पता है कि रोबोट से लड़ना हमारे बस की बात है ही नहीं, उनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी है, हमारे जुपिटर में इतनी स्पीड भी नहीं है कि हम उनके एलियन शिप को टक्कर दे पाए। अगर हम वहाँ पे पहुंच भी गए तो भी हम अपने पेरेंट्स को कैसे बचा पाएंगे। तब यहाँ पे ग्रैंड कैली कहता है कि हमेशा से मेरी मॉम कहती थी कि अगर तुम सबसे स्ट्रॉन्ग बच्चे नहीं हो तो सबसे स्मार्ट बच्चे बन के दिखाओ। साफ मतलब था कि अगर तुम्हें जीतना है तो या तो तुम्हें एलियंस के जैसा सोचना पड़ेगा या फिर उनसे भी ज्यादा एडवांस बात सोचनी पड़ेगी। जिसके बाद जूडी को आइडिया आ चुका था कि आखिर अब उसे करना क्या है। दूसरी तरफ पैनी यहाँ पे विल के पास में बैठी थी। असल के अंदर विल को ऐसा लग रहा था कि इन सारी चीजों की गड़बड़ उसके कारण हुई है, रोबोट जितनी बार भी अटैक कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ विल रॉबिन्सन के कारण कर रहे हैं। लेकिन पैनी समझाती है कि इन सब की जिम्मेदार तुम नहीं हो। जॉन आखिरी कॉल के लिए आया था कि जिसके पास जो भी सामान है वो अब हमें जलाना ही होगा। मॉरिन कहती है कि इस बुक का मैंने एक एक वर्ड पढ़ा है जहाँ पे अल्फा सेंटोरी से रिलेटेड कुछ भी नहीं लिखा है। इसी कारण बाहर जाके बाकी के जुपिटर से सामान कलेक्ट किया जाना था। डॉन वेस्ट के पास में एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट था जिससे कि हार्ड ड्राइव को क्रैश किया जा सकता था और एक ही मिनट के अंदर उसके अंदर से डेटा हटाया जा सकता था। लेकिन जब वो इंस्ट्रूमेंट काम नहीं करता है तो डॉन वेस्ट सीधा हथौड़ा लेके उसे तोड़ने लग जाता है और वो इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो गया था इन सारी चीजों से कि उसे उसी की कलीग समझाती है कि ये सारी चीजें जल्दी खत्म हो जाएगी, अगर हम लोगों को जीने का मौका नहीं मिला तो उन बच्चों को जीने का मौका मिलेगा। इसी के साथ हम विल को देखते हैं जो कि आखिरी बार एक रिकॉर्डिंग करता है कि ये मेरी लास्ट रिकॉर्डिंग है, शायद इसके बाद मुझे टाइम मिले या ना मिले या फिर मैं जिंदा भी रहूं या ना रहूं। अब विल ऐसा कौन सा बहादुरी का काम काम करने वाला था, ये तो गाइस हमें आगे पता चलेगा। पेरेंट्स वाले जुपिटर के अंदर सारे डेटा को क्रैश कर दिया गया था, हर एक डेटा को जला दिया गया था, जिसके लिए तीन चैरिट पूरी तरीके से बर्बाद कर दी गई थी। अगले दस मिनट के अंदर अंदर ये एलियन स्पेसशिप इनके जुपिटर्स पे अटैक करने वाली थी। सारे पेरेंट्स एक साथ में खड़े थे और तभी यहाँ पे इन लोगों को क्लिक होता है कि आसपास के अंदर एक और नए स्पेसशिप के इन लोगों को सिग्नल मिल रहे हैं। इन लोगों को समझ नहीं आता कि आखिर ये कौन सी स्पेसशिप है। उस स्पेसशिप के चैनल्स को जब चेक किया जाता है तब इन लोगों को पता चलता है कि ये तो इन बच्चों का ट्रांसपोर्ट जुपिटर है। आखिर इन बच्चों ने इतनी बड़ी बेवकूफी कैसे कर दी? जिस चीज का पेरेंट्स को डर था कि ये बच्चे इन्हें बचाने के लिए कहीं यहाँ ना पहुंच जाए, वही गलती इन बच्चों ने कर दी थी। डॉन वेस्ट उसी टाइम पे बोलता है कि कोई भी अपना जुपिटर लेके यहाँ से उड़ो ताकि एलियन शिप को तुम अपने पीछे लगा सको, कहीं ये एलियन शिप बच्चों वाले जुपिटर पर अटैक ना कर दे। लेकिन तभी वहाँ से जूडी की आवाज आती है और वो कहती है कि आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, जो जैसा चल रहा है बस वैसे ही चलने दीजिए। मॉरिन जब इन सिग्नल्स के बारे में पता करती है तो उसे पता चलता है कि जूडी की फ्रीक्वेंसी जुपिटर से नहीं आ रही है बल्कि किसी और चीज से आ रही है। तो आखिर बच्चे और जूडी सब कहाँ पर है? और इसी टाइम पे एंट्री होती है फॉर्चुना की, यानी कि 20 से 25 साल पुराना स्पेसशिप जिसके बारे में हर किसी ने सोच लिया था कि वो खत्म हो गया है, उसी के अंदर सारे बच्चे बैठ कर आए थे क्योंकि उसकी फ्रीक्वेंसी कोई भी कैच नहीं कर पा रहा था। और बाकी बात रही ट्रांसपोर्ट जुपिटर की तो वो खाली था, असल के अंदर उसे ऑटो पायलट पे रख के उड़ाया गया था। फॉर्चुना आके जुपिटर से कनेक्ट हो जाता है, जिसके बाद में दरवाजा खुलता है और सारे बच्चे एक साल बाद में अपने पेरेंट्स से मिलते हैं। इन लोगों को इतनी ज्यादा खुशी थी जितनी की खुशी अब तक इन लोगों को कभी नहीं हुई थी। जब विल के बारे में पूछा जाता है कि आखिर विल कहाँ पर है, तब विल भी बाकी चीजों को मैनेज करके यहाँ पे पहुंच गया था। उस जुपिटर के अंदर विल भी नहीं था। अब इन लोगों के पास में ज्यादा टाइम नहीं था क्योंकि एलियन शिप जल्दी पता कर लेगी कि उस जुपिटर के अंदर कोई भी नहीं है। यहाँ पे डॉन वेस्ट भी जूडी से मिलता है। दोनों को पता चलता है कि दोनों को ही अलग अलग पोस्ट मिल चुकी है। मॉरिन यहाँ पे जूडी से पूछती है कि आखिर तुम लोगों को फॉर्चुना मिला कैसे, ये सब कैसे पॉसिबल हुआ? और तभी मॉरिन के सामने ग्रैंड कैली खड़ा था। मॉरिन को विश्वास नहीं होता कि आखिर ग्रैंड कैली जिंदा कैसे है, बीस साल बाद में वो लोगों के सामने खड़ा है। सभी लोगों को लगा था कि वो मिशन अनसक्सेसफुल रहा है और ग्रैंड कैली जरूर मारा गया है। तब ग्रैंड कैली कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, हम लोग स्लीपर चैम्बर्स में थे और फॉर्चुना बस स्पेस में घूम रहा था। अब ये सारी बातें करने के लिए लोगों के पास टाइम नहीं था, इसी कारण सभी अपने अपने जुपिटर्स के अंदर चले जाते हैं क्योंकि अब यहाँ पे एलियन स्पेसशिप का इंजन आ चुका था, रोबोट तो पहले से ही था। इसी कारण विल को कहा जाता है कि जितना जल्दी हो सके अपने रोबोट को कहकर टेलीपोर्टेशन स्टार्ट करवाओ ताकि ये सभी लोग इस बार तो अल्फा सेंटोरी पहुंच ही जाए। लेकिन विल यहाँ पे चोरी छुपे अपने रोबोट के पास पहुंचता है और उसे कहता है कि जब तुम टेलीपोर्ट का रास्ता खोलोगे तो उस समय तुम्हें सारे जुपिटर्स को जाने देना है और जैसे ही सारे जुपिटर चले जाएं तो तुम्हें और मुझे यहीं पे रुक जाना है और पीछे से तुम्हें उस दरवाजे को बंद करना है ताकि कोई भी एलियन स्पेसशिप उस टेलीपोर्टेशन को पार नहीं कर पाए। ऐसा इसलिए था क्योंकि उन सारे रोबोट्स की दुश्मनी विल रॉबिन्सन से थी और साथ ही साथ रोबोट्स को अपना इंजन भी वापस चाहिए था। अगर एलियंस अल्फा सेंटोरी तक पहुंच जाते तो कोई भी खुशी खुशी नहीं रह पाता, यानी कि वहां पे भी हर जगह बर्बादी हो जाती। अब जब रोबोट्स आएंगे तो उन्हें विल रॉबिन्सन और साथ ही में एलियन स्पेसशिप का इंजन भी मिल जाएगा। विल कहता है कि रोबोट और मैं, हम दोनों मिलके एलियंस का सामना कर लेंगे। इसी के साथ में जाते हुए स्लीपिंग चैम्बर में से विल ने डॉक्टर स्मिथ का चैम्बर को रोक लिया था और उसके बाद विल डॉक्टर स्मिथ को उठा के बोलता है कि अब आपका काम आ गया है। डॉक्टर स्मिथ को लगा था कि शायद इस बार उसकी लैंडिंग अल्फा सेंटोरी में ही हुई थी, लेकिन इन्हें नहीं पता था कि यहाँ पे अभी भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। अब जैसा कि डॉक्टर स्मिथ का काम था सबको भटकाने का, तो यही काम वो जाके करती है। स्पेस सूट पहन के वो रॉबिन्सन के जुपिटर में ही थी और पूछती है कि आखिर मेरी जगह कौन सी है। मॉरिन को बिलीव नहीं होता क्योंकि उसने डॉक्टर स्मिथ का हेलमेट टूटा हुआ देखा था और आखिर वो तो इन सब लोगों के सामने मरी थी। तब जूडी बताती है कि ये मरी नहीं थी बल्कि ये बच्चों वाले जुपिटर के अंदर कूद गई थी। स्मिथ अब इन सब लोगों का ध्यान भटकाने लगती है कि अननोन प्लेनेट पे कैसे उसने बच्चों का ध्यान रखा, वो कैसे अब एक अच्छे इंसान में बदल गई है। असल के अंदर ये सब कुछ विल को यहाँ से भगाने का काम चल रहा था। विल कैसे तैसे करके फॉर्चुना के दरवाजे तक पहुंच गया था। ये सिर्फ एक आखिरी जुपिटर था जिसे कि टेलीपोर्ट वाले रास्ते से बस निकलना था, क्योंकि बाकी सारे के सारे जुपिटर यहाँ से निकल गए थे। इतनी ही देर के अंदर दो एलियन स्पेसशिप ने इनके जुपिटर के ऊपर अटैक कर दिया था। उसी समय विल ने जितनी भी आवाजें रिकॉर्ड करी थी वो बार बार में अपने जुपिटर से प्ले करने लगता है ताकि उसके साउंड से कुछ तो इफेक्ट हो, और आखिरकार में एक साउंड ऐसा निकलता है जिससे कि दो एलियन स्पेसशिप एक साथ में भिड़ जाती है। उससे हुए धमाके से सारे के सारे लोग एक साथ में हिल के नीचे गिर जाते हैं। विल भी नीचे गिर जाता है। तब जॉन आता है और विल को वहां से उठा के अपने जुपिटर के अंदर ले जाता है। अब विल को तो दूसरा काम करना था, लेकिन अपने पेरेंट्स से आखिर वो बच के कैसे जा पाता। बस कैसे तैसे करके ये लोग फुल स्पीड से इस जगह से निकलने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन तभी इन्हें पता चलता है कि उस टेलीपोर्ट वाले रास्ते के अंदर से एक एलियन स्पेसशिप इनके पीछे पीछे आ रहा है और अगर गलती से वो अल्फा सेंटोरी तक पहुंच गया तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। जॉन यहाँ पे रोबोट को एक आखिरी इंस्ट्रक्शन देता है कि कुछ भी करके हमें कोई से भी प्लेनेट पे ले जाओ, लेकिन अभी के अभी वो रास्ता बंद करो और हमें यहाँ से किसी दूसरी जगह पे ले जाओ। रोबोट ने ऐसा ही किया, वो टेलीपोर्टेशन को बंद कर देता है और किसी ऐसे प्लेनेट पे चला जाता है जिसके बारे में किसी को नहीं पता। ऊपर से इनके पीछे पीछे एलियन स्पेसशिप भी आ जाता है। जिन बाकी सारे लोगों की जान बची थी अपने अपने बच्चों के साथ में, ये सारे लोग अपने जुपिटर से अल्फा सेंटोरी को बिल्कुल सामने ही देख रहे थे। आखिर में बस इन्हें काउंटिंग करनी थी, लेकिन काउंटिंग के अंदर सिर्फ एक जुपिटर मिस था। जैसे कि रॉबिन्सन फैमिली हर बार फंसती है, वैसे भी एक बार फिर से इन लोगों की जान बचाने के लिए रॉबिन्सन फैमिली फंस गई थी। अब ये लोग जिस प्लेनेट के अंदर घुसे उस प्लेनेट के अंदर ये जुपिटर काम करना बंद कर गया था। काफी सारे इंजन डैमेज हो गए थे और ये लोग बस क्रैश लैंडिंग करने वाले थे। इन सब लोगों को इजेक्ट करना था। सीट पे बैठे हुए काफी सारे लोगों ने एक साथ में इजेक्ट किया, लेकिन मॉरिन और जूडी दोनों ही इजेक्ट नहीं कर पाए और अपनी अपनी चेयर्स पे फंस गए। ना तो ये उठ पा रहे थे ना ही इजेक्ट कर पा रहे थे और इन लोगों के पास में कोई भी अलग चीज नहीं थी। और इसी के साथ गाइज ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो क्या इमरजेंसी लैंडिंग के अंदर इन दोनों के साथ में कोई बड़ा एक्सीडेंट हो जाएगा या फिर जो दूसरी एलियन स्पेसशिप आई है उनके साथ में विल का कोई पंगा होगा? तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा।